नमस्कार दोस्तों, पूजा शक्ति चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी दोस्तों। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है हमें kis disha me सिर रखकर सोना चाहिए या हमारे पैर जो होते हैं सोते समय किस दिशा में होने चाहिए जिससे कि हमारे जीवन में समृद्धि, मान सम्मान तथा ज्ञान की प्राप्ति हो। vastu shastra में हर चीज़ के लिए दिशा अनुसार एक समय और एक नियम निर्धारित किया गया है। सही दिशा में सोने से आपको जीवन में वह सभी चीज़ें प्राप्त होती हैं जो कि आपके जीवन में आपको मिलनी चाहिए। कई बार ऐसा देखा गया है, क्योंकि अगर हम इसे नॉर्मल या सिंपल लैंग्वेज में देखें तो आप देखेंगे हमारे दिन की शुरुआत जो होती है सबसे पहले सोने के बाद ही होती है, यानी कि जब हम सोकर उठते हैं मॉर्निंग में, उसके बाद से ही हमारा पूरा दिन जो है काउंट होता है कि हम कैसे कर्म करेंगे, हम क्या करेंगे या किस तरफ हमारा कार्य का झुकाव होगा या आज का कौन सी दिनचर्या है। तो अगर आप सुबह उठते से ही सही दिशा से ही अपनी पूरी पॉजिटिविटी अपने शरीर में ले लेते हैं, उस दिशा की पॉजिटिविटी अगर आपके शरीर में आ जाती है तो आपको जीवन में कभी भी जो है नेगेटिविटी का सामना नहीं करना पड़ता है, नकारात्मकता का सामना नहीं करना पड़ता है और साथ ही साथ आपके कार्य भी बनने लगते हैं। आज आपको इस वीडियो में हम चारों दिशाओं के बारे में बताएंगे। पहले मैं आपको बता देती हूँ कि सबसे पहले जो दिशाएं कौन सी हैं और वहाँ सोना किस प्रकार से आपको लाभदायक होगा, परंतु इसके बाद हम जानेंगे कि क्यों हमें नहीं सोना चाहिए, क्योंकि कई बार प्रश्न आते हैं, जैसे अगर आपने कोई कार्य बताया तो उसके बाद उनकी क्रॉस क्वेश्चनिंग आती है कि ऐसा क्यों नहीं करना चाहिए। तो आज हम उन सभी बातों के बारे में चर्चा करेंगे। vastu shastra के अनुसार गलत दिशा में सोने से आपको नींद ना आने का सबसे बड़ा कारण होता है। अगर नींद नहीं आएगी तो आपका पूरा दिन वैसे ही ख़राब चला जाता है, कई समस्या आपके जीवन में आने लगती हैं। इसीलिए हमें जो है सोने की दिशा का जो है पालन करना चाहिए। सबसे पहले यहाँ पर मैंने कई लोगों को कहते सुना है, क्योंकि उत्तर दिशा कुबेर दिशा, लक्ष्मी दिशा मानी जाती है, तो कई लोगों की ये धारणा है कि अगर हम सिर अपना उत्तर की दिशा करके सोएंगे तो हमें जो है जीवन में धन लाभ मिलेगा। और मैंने कई लोगों को ये रेमेडी भी देते हुए सुना है कि आप उत्तर की दिशा में सिर करके सोइए तो आपके जीवन में आपको मान सम्मान की प्राप्ति होगी। आपको बिल्कुल गलत है। अगर वैज्ञानिक तौर पर भी हम इसे चर्चा करेंगे कि क्यों नहीं सोना चाहिए। सबसे पहले हम वास्तु के नियम के अनुसार देख लेते हैं कि उत्तर दिशा में हमें सिर कर कर कभी भी भूल कर भी, और ख़ास तौर पर जो नई जनरेशन है, जो आपके बच्चे हैं जिनकी उम्र अभी बढ़ रही है, जो 10 साल से ऊपर के बच्चे हैं, उन्हें तो बिल्कुल भी जो है नहीं सोना चाहिए। अन्यथा आप उनका बेडरूम या उनका बेड जो है उत्तर दिशा की ओर तो लगा देंगे, परंतु उनको जीवन भर जो है धन हानि और अपमान का सामना करना पड़ेगा। इसके बाद उनके जीवन में उनको जो सबसे बड़ा जो समस्या रहेगी वो रहेगी नींद की समस्या। उन्हें मानसिक तौर पर भी जो है कहीं ना कहीं डिप्रेशन का बहुत ज़्यादा सामना करना पड़ेगा। वो बहुत जल्दी जो है डिप्रेशन में आ जाएंगे, लोगों से जो है मेंटली फाइट नहीं कर पाएंगे। अगर उनके सामने किसी ने छोटी सी भी बात कर दी है तो बहुत ज़्यादा दुखी होकर डिप्रेशन में चले जाएंगे। तो अक्सर बच्चों को देखा गया है कि जो उत्तर दिशा की ओर सिर कर कर सोते हैं बच्चे, उनके आने वाले समय में सबसे ज़्यादा जो डिप्रेशन के शिकार बच्चे होते हैं वो वही होते हैं। तो अब बात करते हैं vastu shastra के अनुसार उत्तर दिशा में अगर सिर कर आप सो जाते हैं तो आपको जो है सबसे पहले नींद ना आने की शिकायत हो जाती है। आपका शरीर, यहाँ शास्त्रों के अनुसार मैं यहाँ पे जो वाक्य है यूज़ करूँगी, केवल एक मृत शरीर के समान माना जाता है, क्योंकि आपकी जो मानसिकता होती है, जो आपका मस्तिष्क होता है, उसमें कहीं ना कहीं एक लकवे जैसा जो प्रॉब्लम है वो आने लगता है धीरे धीरे, और इन लोगों को उनके जीवन में इस तरीके की प्रॉब्लम भी देखने को मिलती है। अगर आप इस स्थिति में सोते हैं तो आपको बड़ी बीमारियों का भी सामना करना पड़ता है और बहुत अच्छे सम्मान से भी आप जो है अपने आप को वंचित कर लेते हैं। अब इसके बारे में जो वैज्ञानिक कहते हैं उसकी चर्चा हम आगे करेंगे। सबसे पहले हम दूसरी दिशा देख लेते हैं कि दक्षिण दिशा जो होती है vastu shastra के अनुसार किस प्रकार से आपको अपॉर्चुनिटीज़ देती है या वो क्या दिशा लेकर आती है। तो वास्तु के अनुसार इस दिशा में सिर करके सोना, यानी दक्षिण दिशा में सिर करके सोना बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। ये जो है मंगल देव की जगह मानी जाती है, शनि देव की, राहु देव की जगह मानी जाती है, परंतु दक्षिण दिशा जो है आपकी नेगेटिविटी को खींचने के लिए भी बहुत शुभ मानी जाती है। दक्षिण दिशा में सिर कर कर आप सोते हैं तो आपको जीवन में कभी भी नींद की प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलेगी। आपको चिंताएं होंगी, आपका दिन भर भले ही बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में गया हो, बहुत ज़्यादा जो है लड़ाई झगड़े में गया हो, परंतु जैसे ही आप बेड पर सोएंगे, हाँ यहाँ पर बेड के नियम भी मैं आपको बताऊंगी कि आपकी बेडशीट जो है और पिलो है जो वो किस प्रकार से आपको रखने हैं, परंतु आप दक्षिण दिशा की ओर जब सिर कर कर सोते हैं तो आपके जीवन में आपको कभी भी अनिद्रा का सामना नहीं करना पड़ता है। आपको रात की नींद जो है बहुत ज़्यादा प्राप्त होती है। साथ ही साथ आपके घर में धन, समृद्धि और मान सम्मान जो बढ़ता है, और उसके अलावा आपको भौतिक सुख सुविधाएं भी कहीं ना कहीं से प्राप्त हो जाती है। यानी कि आपका मस्तिष्क या आपका सबकॉन्शियस माइंड जो रात को एक्टिव होता है वो कहीं ना कहीं से उन चीज़ों को आपके लिए लेकर आ जाता है जो कि आपके जीवन में आपको प्राप्त होनी चाहिए, या जिनकी कामना आप कर कर सोते हैं या मांगते हैं या मैनिफेस्ट करते हैं उन चीज़ों को, तो आपको चीज़ें धीरे धीरे प्राप्त होने लगती हैं। अब बात करेंगे सबसे शुभ माने जाने वाली दिशा जो पूर्व दिशा मानी जाती है। पूर्व दिशा जो है शुभ होती है बहुत से कार्यों के लिए। पूर्व दिशा में सिर कर कर सोना जो है एक बहुत ही ज़्यादा अच्छा भी माना जाता है, परंतु अगर हम दक्षिण दिशा और पूर्व दिशा में माने जाएं तो मैं यहाँ पर आपको दक्षिण दिशा ही सजेस्ट करूँगी। पूर्व दिशा में अगर आप सोते हैं तो एकाग्रता बहुत अच्छी बढ़ती है, अच्छे स्वास्थ्य आपको मिलता है। आपका जो आध्यात्म है, या अगर आप आध्यात्म में बहुत आगे जाना चाहते हैं, आप किसी गूढ़ रहस्य को जानना चाहते हैं, साधनाओं में लीन होना चाहते हैं, या किसी प्रकार की मंत्र सिद्धि चाहते हैं, साधना सिद्धि चाहते हैं, तब आपको जो है vastu shastra के अनुसार पूर्व दिशा की ओर सिर रखकर सोने की सलाह दी जाती है। यहाँ पर जब हम पुराने ज़माने में देखेंगे, हमारे शास्त्रों को पढ़ेंगे तो उसमें ख़ास तौर पर दिया गया है जो छोटा बालक होता है या जो कन्या होती है छोटी, जो पढ़ रहे हैं, जो बच्चे होते हैं, उन्हें स्पेशली पूर्व दिशा की ओर मुख कर कर बैठने की सलाह दी जाती है, उसी तरफ सोने की सलाह दी जाती है। वो ऐसा इसलिए कहा जाता है कि वहाँ पर सोने से उनका सबकॉन्शियस माइंड और कॉन्शियस माइंड जो है वो चार्ज हो जाता है, वो अपनी गति में आने लगता है, पॉजिटिव विचार आने लगते हैं। वो बच्चा कभी भी जो है बुरी संगत में नहीं पड़ता है, बुरे विचारों में नहीं जाता है। कन्या भी जो है उच्च कोटि की कन्या बनती है, यानी गुणवान कन्या बनती है। जो बालक होता है वो भी अपने परिवार का सोचने वाला और उच्च कोटि का बालक और प्रसिद्धि प्राप्त करने वाला बालक बनता है। छात्रों के लिए स्मृति वृद्धि यानी मस्तिष्क की वृद्धि, मस्तिष्क की जो शक्ति है एकाग्रता बढ़ाता है। पूर्व दिशा में सिर करके सोने से बच्चों को पढ़ा हुआ ज्ञान जो होता है बहुत जल्दी याद होने लगता है। आप जो है अगर अपने बच्चे का जब वो पढ़कर आता है, आप ये भले एक महीने तक एक्सपेरिमेंट कर कर देखें, उसके बाद ही उसका बेडरूम या उसकी दिशा को चेंज करें। तो आप क्या करेंगे भाइयों और बहनों, अगर आपके घर में बच्चों का एक सेपरेट टेबल है पढ़ने के लिए, स्टडी टेबल जिसे कहते हैं, अगर नहीं है तो भी चलेगा। आप सिर्फ वहाँ पर एक बच्चे की कुर्सी जिसमें उसकी रीढ़ की हड्डी पूरी स्ट्रेट हो, मतलब बच्चा बेड ना लगाए वहाँ पर, आप ऐसे बैठाएं जैसे बच्चे की रीढ़ की हड्डी पूरी स्ट्रेट हो, ऐसी आप एक कुर्सी दे दीजिए उसे और सामने एक छोटे से टेबल की व्यवस्था कर दीजिए जिस पर वो अपनी कॉपी किताब या जो भी अपना होमवर्क है या जो भी पढ़ने लिखने का सामान है उस पर रखकर वो उस चीज़ को वो क-, मतलब पढ़े लिखे और उस चीज़ को कार्य में लेकर आए। वहाँ पर आप जो है सरस्वती जी की फ़ोटो या आप जो है गणेश जी का एक चित्र रख सकते हैं या थोड़े से फ्लावर्स रख दीजिए। वो सिर्फ मैं इसलिए कह रही हूँ ताकि वहाँ की पॉजिटिविटी बनी रहे। अगर आप नहीं भी रखते हैं तो टेबल या कुर्सी या जो टेबल कवर होगा उसका जो कलर होगा वो थोड़ा सा जो है अच्छा ग्रीनरी वाला या जो है थोड़ा अट्रैक्टिव कलर रख दीजिए। इसके बाद आप जो है बच्चे की जो पढ़ने की दिशा होगी या जो बच्चे का मुख होगा वो चाहे वहाँ दीवार हो, चाहे कांच हो, चाहे वहाँ कोई अलमारी रखी हो या कोई बेड हो, कोई भी हो, पर उसका जो सिर होगा वो पूर्व दिशा यानी ईस्ट की दिशा की ओर होना चाहिए। केवल इस बात का आप ध्यान रखें। आप महीना भर ये कार्य करके देखें, आप खुद देखेंगे आपके बच्चे की पढ़ने की शक्ति बढ़ने लगेगी, उसके नए ज्ञान का संचार होगा, उसे नया ज्ञान प्राप्त होने लगेगा और बच्चा जो है आपको उसकी मदद नहीं करनी पड़ेगी और खुद ही बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ को प्राप्त करेगा, वो दिमाग लगाने लगेगा, एकाग्रता को बढ़ाने लगेगा और आप जो भी उसे कार्य देंगे वो बहुत ज़्यादा मतलब क्षमता के साथ करेगा और बच्चे का जो गुस्सा है वो शांत होने लगेगा। बच्चे के अंदर चंचलता होगी परंतु चंचलता जो होगी शांत चंचलता आने लगेगी, उसके व्यवहार में स्थिरता आने लगेगी। उसकी जो बहुत ज़्यादा बच्चे नटखट होते हैं, मस्ती करते हैं या बहुत ज़्यादा बिगड़ जाते हैं बच्चे, उनके लिए भी एक्सपेरिमेंट जो है बहुत कारगर रहता है। तो मैं सभी माता बहनों से कहूँगी कि आप एक महीना ये कार्य करके देखें, आपको खुद जो है पॉजिटिविटी दिखने लगेगी। और हाँ, इस बात का ध्यान रखें कि जो स्टडी टेबल होगा ये माता का कार्य होगा कि आप उस स्टडी टेबल को बस डेली साफ़ कर दें। अगर आप वहाँ पर थोड़ा सा खुशबू के लिए अगरबत्ती वगैरह या कुछ भी लगा सकते हैं तो लगा दीजिए, अन्यथा केवल इस बात का ध्यान रखें कि वहाँ पर बच्चा बैठकर खाना वाना ना खाए या गंदगी ना करे। सिर्फ वो जो टेबल है वो सिर्फ स्टडी के लिए रूप, स्टडी के रूप में और उसके कार्य के रूप में जो है यूज़ में आनी चाहिए। सिर्फ इतना सा आपको ध्यान रखना है। आप खुद देखेंगे कि बच्चा जो है बहुत ज़्यादा जो है पढ़ने में तेज़ होने लगेगा और बड़ी-बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ जो उसके जीवन में आने लगेगी। तो हम यहाँ पर पूर्व दिशा में अगर सिर रखकर सोते हैं तो जो भाई बहन एकाग्रता चाहते हैं, मेडिटेशन में बहुत ऊंची फील्ड में जाना चाहते हैं, या जो आध्यात्म में जाना चाहते हैं, पढ़ाई लिखाई में जाना चाहते हैं, या जिनका कार्य जो है पढ़ने लिखने से रिलेटेड है, विद्या से रिलेटेड है, या कोई टीचर या सर है या कोई ट्यूशन्स लेते हैं, तो उन सभी को जो है पूर्व दिशा में सिर रखकर सोना चाहिए। परंतु अगर यहाँ मैं फिर रिपीट करूँगी, अगर धन को लेकर, सम्मान को लेकर अगर आप कोई दिशा चाहते हैं तो दक्षिण दिशा सबसे बेस्ट दिशा मानी जाती है किसी भी कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए। तो अब बात कर लेते हैं पश्चिम दिशा की। जो पश्चिम दिशा होती है वास्तु के अनुसार जो है इस सिर, इस दिशा में सिर रखना अनुकूल होता है, परंतु जैसे ये किसी किसी ग्रह के साथ ही जुड़ता है और जिस ग्रह के साथ जुड़ जाता है तो उसे वो वहाँ से नाम, प्रसिद्धि, प्रतिष्ठा और समृद्धि दे देता है। परंतु यहाँ पर मैं फिर रिपीट करूँगी, कुछ ग्रहों के लिए ही ये दिशा जो है अनुकूल होती है, परंतु दक्षिण दिशा जो होती है वो सभी जातकों के लिए उच्च कोटि की दिशा मानी जाती है तथा वहाँ पर सोने से उनके जीवन में खुद जो है बदलाव आने लगते हैं। अब मैं आपको यहाँ पर एक दिशा बताऊंगी जिनके घर में मेहमान बहुत ज़्यादा आते हैं। मेहमान आना बहुत शुभ माना जाता है, परंतु कई मेहमान ऐसे होते हैं या कई रिश्तेदार ऐसे होते हैं जो महीनों तक आपके घर पर जो है विराजमान हो जाते हैं, जाने का नाम नहीं लेते हैं, या उनकी वजह से जो है आपका जीवन बहुत अस्त व्यस्त हो जाता है या परेशानी का कारण बन जाता है। तो जब भी ऐसा कोई मेहमान आता है जो महीनों आपके घर में टिका रहता है, जिसे अपने घर की चिंता नहीं रहती है, या कई बार ऐसा देखा गया है कि कई बार जो कन्याएं हैं अपने ससुराल भी छोड़कर आ जाती हैं, जिन्हें इस, इस बात की चिंता नहीं रहती है कि हमें हमारे ससुराल वापस जाना है या हमारा पीछे घर बार है, तो ऐसी दिशा में या ऐसे समय पर माता-पिता का ये फ़र्ज़ बनता है कि कन्या को किस दिशा में सुलाया जाए, या जो है जो मेहमान बहुत समय तक आपके घर में टिके रहते हैं उनको किस दिशा में सुलाना चाहिए जिससे केवल वो मेहमान के रूप में आए और सम्मान प्राप्त कर कर जो है वापस चले जाए, ना कि महीनों तक आपके घर पर विराजमान रहे।
तो अतिथि के लिए जो है हमारे vastu shastra में एक दिशा बताई गई है जिससे उनके घर जाने की चिंता उन्हें लगातार बनी रहती है, यानी वो आपसे मिलने आएंगे और मिलकर जो है एक या दो दिन में ही अपने घर चले जाएंगे, क्योंकि उन्हें वो चिंता सताएगी कि हमारे घर जो है हमारे पीछे से कैसा रहेगा। तो अतिथियों को सदैव जो है पश्चिम दिशा की ओर सिर करके सोने की सलाह दी जाती है। पश्चिम दिशा जो होती है, अगर वो आप वहाँ सुला देते हैं उनको, तो उसका जो तत्व होता है वो वायु तत्व माना जाता है, जो कि अस्थिरता का जो है रूप माना जाता है। तथा अस्थिरता होने पर वो जो मनुष्य होता है उसकी मानसिकता जो है अस्थिर हो जाती है, स्थायी नहीं होती है, आपके घर की पॉजिटिव एनर्जी या आपके घर के आकर्षण के साथ मिल नहीं पाती है। वायु जो होता है हमेशा इधर उधर उड़ता रहता है, तो उसके मस्तिष्क में जब पश्चिम दिशा में वो सोने लगेगा तो जो वो मेहमान होगा या जो कन्या बहुत समय से आपके घर पर है, उसके जीवन में या उसके मस्तिष्क में वो बातें आने लगेंगी कि ये जो घर है हमें हमारे खुद के घर जाना है, ये हमारा घर नहीं है, या जो भी उसके थॉट्स रहेंगे वो अस्थिर हो जाएंगे और वो जो है बार-बार अपने घर में जाने के लिए कोशिश करने लगेगा। इसलिए अतिथि को सदैव जो है पश्चिम दिशा की ओर सिर कर कर सुलाना चाहिए। या आपको लगता है कि वो मेहमान घर पर आने वाला है तो आप पहले से ही ऐसी व्यवस्था कर दीजिए कि उसका जो बेड हो और उसका जो सिर हो वो पश्चिम दिशा की ओर हो, जिससे कि उसको जो है अपने खुद के घर पर जाने की चिंता ज़्यादा रहे और उसको ये लगे कि मुझे अपने खुद के घर जाना है। अब भाइयों और बहनों, जैसे मैंने पहले आपको बताया था कि हम सभी दिशाओं की भी चर्चा करेंगे, तो ईशान कोण जो है अगर वहाँ पर भी दोष होता है तो भी आपके जीवन में धन हानि सबसे पहले आ जाती है। और सबसे ज़्यादा जो वो प्रॉब्लम होती है वो ईशान कोण के अगर आपको नेगेटिविटी जांच करनी है या आपको कैसे पता लगे कि भैया ईशान कोण हमारा ख़राब है या हम कैसे उसे पता करेंगे, तो आप जब सोते हैं तो आपको नींद नहीं आने लगती है, नींद का जो है समय बहुत कम होने लगता है, चिंताएं बहुत आने लगती हैं, जो पॉजिटिविटी है वो ख़त्म होने लगती है। जैसे ही बेड पे जाएंगे, आप किसी भी बेडरूम में सो रहे हो, किसी भी दिशा में सो रहे हो, आपको जो है नींद नहीं आने का एक कारण आने लगेगा, यानी आपको नींद नहीं आएगी, चिंताएं घेरने लगेंगी, कोई भी छोटी-छोटी बात पर आपको चिंता आने लगेगी। तो आपको इसी से पता लगने लगेगा कि ईशान कोण में जो है कोई बड़ा दोष है जिसके कारण आपके जीवन में जो है नेगेटिविटी आ रही है और नींद में आपके जो है बहुत ज़्यादा परेशानी आपको देखने को मिल रही है। वहीं आपका जो सिर होता है, अब इसे आप सिंपल भाषा में समझिए कि जो आपका सिर होता है वो धनात्मक ऊर्जा का स्रोत होता है, यानी इसमें इतनी ऊर्जाएं होती हैं, क्योंकि आप सबकॉन्शियस माइंड का पावर तो सभी जानते हैं आज के समय में, तो आपको खुद को पता है जो मनुष्य का मस्तिष्क है वो कितना पावरफुल है। तो उसमें जो स्रोत होते हैं, जब हम उत्तर दिशा जो है वो भी ऊर्जाओं का स्रोत है, पॉजिटिव देवताओं का स्रोत है, वहाँ पर धनात्मक ऊर्जा का जो स्रोत है बहुत ज़्यादा प्रभाव होता है।
तो जब हम उस दिशा में सिर कर कर सोते हैं, यानी हम उत्तर दिशा में सिर कर कर सो गए और हमारे पैर कहाँ होंगे, दक्षिण दिशा में होंगे, तो लोग जो हैं अपनी एनर्जीज जो है वो निकालते जाते हैं, यानी आप उत्तर दिशा से अपनी एनर्जी लेकर दक्षिण दिशा की ओर ये जो ऊर्जा का प्रभाव है छोड़ते जा रहे हैं, तो जिससे जो एनर्जीज आपके शरीर में स्थिर रहनी चाहिए, जिसके कारण आपके जीवन में पॉजिटिविटी आनी चाहिए, वो बिल्कुल नहीं आएगी और आपके जीवन में समस्याएँ बनी रहेंगी। चाहे आप इसे वैज्ञानिक तरीके से देख लें, चाहे आप इसे धन के तरीके से देख लें, चाहे आप इसे ज्योतिष के तरीके से देख लें, आपके जीवन में आपको बड़ी बड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। व्यापार डूबने तक की नौबत आ जाती है, कर्जे की नौबत आ जाती है, घर बिकने तक की नौबत मैंने देखी है इस जगह पर, क्योंकि मस्तिष्क ही काम नहीं करता है, कार्य बनने बंद हो जाते हैं। मस्तिष्क ने काम करना बंद किया तो आपके सभी कार्य अपने आप ही बंद होने लगेंगे। और इसके अलावा उत्तर दिशा की ओर जो मुख करके सोता है, मैंने उन्हें पैरालिसिस की प्रॉब्लम भी अधिकतर लोगों में देखी है कि उनके जीवन में उन्हें ये प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है, क्योंकि आपका जो ब्लड फ्लो है यानी खून का जो स्रोत है वो बंद हो जाता है, शरीर में खून के धक्के जमने लगते हैं, जिससे कि ये प्रॉब्लम आपके जीवन में आपको देखने को मिलती है। बीपी की प्रॉब्लम होने लगती है, हार्ट प्रॉब्लम होने लगती है। तो उत्तर दिशा जो है पूजा पाठ धन के मार्ग के लिए बहुत शुभ है, परंतु सोने के लिए ये दिशा बिल्कुल भी ज्योतिषियों के अनुसार या vastu shastra के अनुसार अनुकूल नहीं मानी गई है। तो अब हम बात करेंगे कि नवविवाहित या पति पत्नी को किस दिशा में सोना चाहिए और किस दिशा में नहीं सोना चाहिए। सबसे पहले तो अक्सर जिन दंपतियों को संतान सुख प्राप्ति नहीं होती है या उनके जीवन में कलेश बहुत रहता है, अगलाव की स्थिति आ जाती है, बातें बहुत बिगड़ने लगती हैं, छोटी-छोटी बात पे झगड़ा होने लगता है, तो आप दिशाओं में देखिए कि आप थोड़ा सा चेंज भी कर देंगे अगर दिशाओं को, तो आपके जीवन में आपको सभी सुख प्राप्त होने लगेंगे। तो नवविवाहित या पति पत्नी को कभी भी उत्तर दिशा के कमरे में या कमरे के उत्तर पूर्व में बेड नहीं लगाना चाहिए। वास्तु के अनुसार उत्तर दिशा का स्वामी जो है गुरु माना गया है, या वहाँ से जो है गुरु का आकर्षण माना गया है और वहाँ से जो है आध्यात्म भी फ्लो करता है। तो उस दिशा में अगर आप सोते हैं तो आपका आपसी तालमेल नहीं बनता है, कमी आने लगती है आपके थॉट्स में, आपकी विचारों में, और आपके बहुत ज़्यादा स्थितियाँ खराब होने लगती हैं। पति पत्नी को सदैव जो है अगर विवाद बहुत होते हैं तो उन्हें सदैव जो बेस्ट दिशा, यहाँ पर अब मैं पति पत्नी के लिए भी बताऊंगी, जो बेस्ट दिशा होती है कि दोनों की जो अंडरस्टैंडिंग बहुत इतनी गूढ़ हो जाए कि कई बार शब्दों का प्रयोग किए बिना भी दोनों आपस में एक दूसरे की बातें समझने लगें, तो ऐसी कौन सी दिशा होती है? ऐसी बेस्ट दिशा होती है दक्षिण। दक्षिण पूर्व दिशा बहुत शुभ मानी जाती है और दक्षिण दिशा में ही उनका जो है बेडरूम होना चाहिए। अगर आपका बेड लगा है दक्षिण पूर्व, यानी दक्षिण पूर्व दिशा में आपने बेड रख लिया, दक्षिण दिशा की ओर आपने मुख कर लिया और अपने सिर को भी आपने दक्षिण दिशा की ओर ही करके सोना है। तो इस दिशा में आपको शुक्र ग्रह का प्रभाव मिलने लगा, इस दिशा से आपको अग्नि तत्व मिलने लगेगा, इस दिशा में सोने से दाम्पत्य सुख की प्राप्ति होने लगेगी, आपको संतान सुख की प्राप्ति होने लगेगी, आपसी तालमेल मिलने लगेगा। और आपकी सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम मैंने आज के टाइम में देखी है कि दोनों जो है मिसअंडरस्टैंडिंग बहुत हो जाती है, विचारों का तालमेल नहीं बैठ पाता है, तो वो तालमेल जो है वो बैठने लगेगा। तो भाइयों और बहनों, मैं आशा करती हूँ आज आपने जितने भी सवाल इस टॉपिक से रिलेटेड पूछे थे, मैंने आज इस वीडियो में सभी कवर किए हैं और आशा है आज का ये वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।